साल 2019 में अपराधी घटनाएं दस प्रतिशत कम हुई है ये जानकारी नापुर शहर के पुलिस आईत्र डॉक्टर भोशन कुमार उपाध्या ने दी इसका श्रिया नापुर पुलिस को चाता है नापुर पुलिस के लिए साल 2019 बहुत चुलाती पुन रहा इस साल शहर में दो पड़े इलेक्शन हुए है लोगसभा और राच्यसभा इलेक्शन के दौरान पी पुलिस दे सतक रहकर कानून और सुब्यवस्ता बनाई रखे इसके बाद अयुध्या श्रीराम जन्मभूमी म मंत्री साथी कई नेता और विधायक शहर में बहुचो थे इनकी सुरक्षा का जिम्मा भी पुलिस पर था और पुलिस ते यह जिम्मितारी भी बखो भी निपाई है इसके साथी विदान भवन पर अधिवेशन के दोरान कई मोच्छों ने विभिन्ना मांगों के लिए तस तक थी इस दोरान भी पुलिस ने कड़ा बंतोबस किया था इसलिए प्रदर्शन कार्यू ने हिंसा का मार्क छोड़कर शांतिपुन प्रदर्शन किया देश में CAA और NRC के विरोत में लोग सड़क पर उतराये हैं जिसका सर नाखपुर में भी दिखाय थिया लेकिन पुल कुछ शहर में अपराती घटनाव में 10 प्रतिशत कमी आई है जो मुख्य अपरात है जिसमें डॉपरी, डकेती, सेन भारी, मारा मारी, लुटपात, महिलाव पर होने पारे अत्याचार इन मामलों में अपरात 10 प्रतिशत कम हुआ है पिछले साल के तुल्ना में हत्या की माम मामली दश के गय जिसमें से 49 हत्या की मामली, पारीवारी कला के आपस में घटे है 27 मामली मामली विवात के चलते और 17 मामली पुराने विबात के चलती हुए है नापपुर पुलिस आईताले द्वारा मिली आकडों के अनुसार साल 2008 में 8,475 अपराथी मामली दश के गए थे और साल 2019 के शुरुवात से लेकर अब तक 7,617 मामली दश के गए है इस अनुसार कुल मामली 858 से कम हुए है और ये शहर के लिए अच्छी बात है पुलिस आईता डॉक्टर भूशन कुमारुपाध्या ने बताया कि शहर की कुख्याद बदमाश जेल में बंध है 41 आरुपियों पर MPD की कारिवाई की गए 13 आरुपियों पर मोका लगाया गया साथी महराष्टर राचर में नाखपुर में MPD की कारिवाई सबसे जाता की के गैंग्स्टर संतोष आंबिकर अबू लेटिर सर्दार जैसे कोख्याद अपरादी जेल में बंध रहने से अपरादी घटना एक कम हो रही है पुलिस आयुत ने पुलिस विफाक को सहयोग करने लिए शहर की जनता और पत्रकारों का आभार मारा अब देखिए मेरी साब से इस टाइप गंद रहने हर एक साल रहता है कोई नहीं बात नहीं है लेकिन हम पुरे नाकूर शहर में काफिये स्ट्रॉंग पुलिस बंदवस्त लगाने वाले हैं उसमें हमारा फिक्स पाइंट है पेट्रॉलिंग है या जो क्रिमनल रेकॉर्ड के हैं उनको हम पहले परतिमंदा करवाई भी कर रहे हैं इसके लावा पूरे शहर में कम सक्वा सतर जगह हम नाकाबंदी लगा रहे हैं वहां पे हमारे ट्राफिक वाले रहेंगे पुलिशन के लोग रहेंगे और कोई भी शराब पी के गाड़ी चलाएगा तो इसमें करवाई करेंगे तो वहां पे हम इस्पेशल बंदवस रख रहे हैं तो लास्ट यर भी हमने काफी स्ट्रॉंग बंदवस रखा था और कहीं भी कोई अपरी इखटना नहीं हुए थी तो उसी इसाब से आज भी हम पुरे शहर में बंदवस रखेंगे 31 को और मेरी पुरी उमीद है कि लोग ह चाहरे 11 बजे लग जाएगा 11-11 बजे और हमारे लोग 6 बजे तक रहेंगे पूरे डूटी पर जे सर और आप शहर के ACP होने के नाते हैं शहर के नागरिकों को क्या आवान कर ली कि देखें मेरा लोगों से ही आवान है कि 31 को लोग काफी उत्सव मनाते हैं तो आप जरूर उत्सव मनाएए जरूर आनंद को लूटिए विसमें कोई प्रवल्म नहीं लेकिन यह हमें से आध् और सुष्था का प्रश्णिर्मान नहीं दूसरे किस्यों को तकलीफ नहीं और पुलिस अगर आपको रिक्वेस्ट करती हैं तो आप पुलिस को कॉपरेट करें कहीं पे कोई अपराद नहों पाए काईदा लॉडर का कोई प्रवल्म नहीं और आपके पडोसी को और किसी व पड़िये अगर आपको किसी और कोई विक्ति है जो आपका अदर नहीं उसके हां जाईए गरीबों में मिठाई बाटिये जो और फंस बच्चे हैं आनाक बच्चे उनको हिल्प कीजिए जो बुजूर्व अकेले घर पर रहते हैं उनके बच्चे बाहर रते हैं उनके घर जाए उनके साथ बिताईए तो एक या जो अपना ओल्ड एज हो में वहां पर जाईए तो मेरा ऐसा मानना है कि हम जब भी उत्साव साधरा करते हैं तो उसका परपैस ऐसा रहता है कि उससे समाज की संदेज जाए उससे कोई नुक्सान नहों तो हम अगर खुशी किसी को द हैं या जो पीडित लोग हैं या समाज में जो अंडर प्रिविलेज्ड हैं उनको हम हिल्प करेंगे इस संकल्प के साथ अगर हम नए साल की सुरवात करते हैं तो मुसको लगता है कि काफी अपने नागपूर के लिए राजी के लिए और पूरे देश के लिए अच्छा विरेंदर खोब्राकडी की साथ एक तो गहरवार की रिपूर्ट